अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो वीडियो है हम उसमें 15 पेयर्स देखेंगे, 15 पेयर जो अवेलेबल है Sale के लिए प्योर इंपोर्ट क्वालिटी में जो यहाँ पे अवेलेबल है। तो सेलर का नंबर ऊपर टाइटल में दे दिया गया है और आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। वीडियो के साइड में आपको नंबर दे दिया गया है पेयर का, तो जब भी आप बात करेंगे डायरेक्टली आप उस नंबर का हिसाब से बताएंगे तो आपको प्राइस रेंज इनकी बता दी जाएगी, ठीक है। तो ये पहला पेयर है भाई यहाँ पे जो अवेलेबल है Sale के लिए। तो जो भी भाई लेने में इंटरेस्टेड है डेफिनेटली कॉल कर सकते हैं। Delivery भाई बाई बस हो जाएगी, बाई ट्रेन भी हो जाएगी, और अगर आप काफ़ी दूर रहते हैं और अगर आप पैसे उतने दे सकते हैं तो भाई बाई प्लेन भी सेलर Delivery करने रेडी है, ठीक है। तो ये फर्स्ट वाला पेयर है यहाँ पे। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और सारी नस्लें बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आई हुई हैं और सारे इंपोर्टेड ब्लड लाइन के Kabootar यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो ये सेकंड वाला पेयर है यहाँ पे जो अवेलेबल है Sale के लिए। तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि Delivery बाई बस कहाँ कहाँ हो जाएगी। गुजरात हो जाएगी और भोपाल हो जाएगी, उसके साथ साथ भुवनेश्वर उड़ीसा हो जाएगी, आंध्र प्रदेश हो जाएगी, बैंगलोर हो जाएगी, कर्नाटका में हो जाएगी, मुंबई में भी हो जाएगी, फिर दिल्ली तक भी जाते हैं। और बाई प्लेन अगर आप देखते हैं तो कोलकाता चले जाएंगे या पंजाब चले जाएंगे और बाकी सारी जगहों पे भी बाई प्लेन जा सकते हैं, ठीक है, फ़्लाइट से। लेकिन जो प्राइस होगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा Delivery का। तो अगर आप काफ़ी Kabootar लेना चाहते हैं और आप Delivery चार्ज दे सकते हैं तो भाई फ़्लाइट के थ्रू भी आपको Delivery करवा दी जाएगी इन कबूतरों की, ठीक है। तो जैसा आप देख सकते हैं ये सेकंड वाला पेयर है यहाँ पे सामने, और 100% उड़ान की गारंटी है भाई कबूतरों की। अगर Kabootar ना उड़े तो आप Kabootar देकर आपके पैसे वापस ले सकते हैं, उतनी गारंटी है भाई इन कबूतरों की, ठीक है। तो 100% आप इनको उड़ा के आप इनसे टाइम ज़रूर ले सकते हैं। मिनिमम से मिनिमम 8 आवर्स आपको ये Kabootar कंपलसरी देंगे ही देंगे, किसी भी खेल पानी के बगैर, ठीक है, नॉर्मल दाने के ऊपर। तो ये थर्ड वाला पेयर है भाई यहाँ पे, तो 12 और पेयर बचते हैं। तो ये जैसा है आप थर्ड वाला पेयर देखिए, क्वालिटी देखिए भाई इस Kabootar की, आंख आप जिस तरीके से देख सकते हैं, जिस तरीके के ज़र्रात आए हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में भाई ये Kabootar आए हुए हैं। तो जो भी भाई लेंगे डेफिनेटली आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है भाई, ठीक है। आप इन कबूतरों को देखेंगे, ये कोई भी तरीके से बॉर्डर से मंगाए हुए Kabootar नहीं है भाई। काफ़ी ज़्यादा Business चल रहा है, बॉर्डर से Kabootar लोग मंगाकर उनको जो मर्ज़ी नस्ल बताकर बेच रहे हैं। ये कोई भी तरीके से बॉर्डर से मंगाए हुए Kabootar नहीं हैं। पकड़े हुए Kabootar, रंग लगे हुए Kabootar, पर कटे हुए Kabootar, इसमें से कोई नहीं है। ये सारे परदार Kabootar हैं, उड़ते हुए Kabootar हैं, इंपोर्टेड ब्लड लाइंस के बच्चे निकाले हुए Kabootar हैं भाई ये सारे, ठीक है। कोई भी तरीके से मैं आपको रिपीट करके बता दूं, बॉर्डर वाले Kabootar नहीं है। पंजाब से जो आते हैं या फिर जो है कश्मीर साइड से या उत्तराखंड से या फिर कोलकाता साइड से जो Kabootar आते हैं या मुंबई से जो Kabootar आते हैं, ये बिल्कुल नहीं है। ये शायद हमारा ये फोर्थ वाला पेयर है जो अवेलेबल है यहाँ पे Sale के लिए। आप देख सकते हैं जिस तरीके की Kabootar की बनावट है, इनकी आँखों की क्वालिटी, इनकी चोंच, नाखून, पंजे, सर का शेप, बाकी सारा स्ट्रक्चर जो आप देखेंगे आपको क्लियरली समझ आएगा भाई ये Kabootar सेकेंड हैंड क्वालिटी नहीं है या कार्बन कॉपी या सेकंड कॉपी, फर्स्ट कॉपी या कोई चीज़ नहीं है। ये प्योरिटी में Kabootar आपको मिल रहे हैं। तो जो भी भाई लेना चाहते हैं डेफिनेटली इनको ले सकता है, ठीक है। तो सेलर का नंबर ऊपर टाइटल में दे दिया गया है, डायरेक्टली कॉल या व्हाट्सएप पे आप बात कर सकते हैं और इन कबूतरों के बारे में जो भी जानकारी आपको चाहिए आप ले सकते हैं। उसके साथ साथ अगर आप Purchase भी करना चाह रहे हैं तो आप Purchase भी कर सकते हैं इन कबूतरों को, ठीक है। बहुत अच्छी क्वालिटी के Kabootar है, हाईली रिकमेंडेड है ये Kabootar. तो जो भी भाई लेना चाहेंगे डेफिनेटली आप इनसे बाजियाँ उड़ाइए, आप इनसे बस शौक़ अपना पूरा करिए या इनसे अपने दूसरे कबूतरों में क्रॉस लीजिए। आप जो भी करेंगे आपको फ़ायदा ही होगा भाई, ठीक है। तो ये एक और पेयर है भाई यहाँ पे, जैसा आप देख सकते हैं आपके सामने, बहुत ही सॉफ्ट मुलायम। आप इन कबूतरों को अगर पकड़ेंगे तो ऐसा दिखेगा कि आपने एक हाथ में कुछ पकड़ा ही नहीं है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम Kabootar है भाई, जैसा आप देख सकते हैं आपके सामने। ऐसे पर भरे हुए हैं Kabootar के अंदर, इनकी हड्डी चुभती हुई फील होगी आपको, जोड़ सारे बंद होंगे, आँख में काफ़ी चमक है और पूरे रिंग इनके है आँख में। काफ़ी लोग रिंग्स ढूंढते हैं तो पांचों के पांचों रिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगी इन कबूतरों में। काफ़ी काफ़ी अच्छी क्वालिटी में भाई ये Kabootar है। तो जो भी भाई लेने में इंटरेस्टेड है डेफिनेटली इन कबूतरों को पिकअप कर सकते हैं भाई, ठीक है। बहुत अच्छी तरीके से पेयर्स बनाए गए हैं, क्रॉस भी जिस तरीके से बनाए गए हैं सारे पेयर्स में काफ़ी सोच समझ के, काफ़ी चीज़ों को दिमाग में रख के ये क्रॉसेस बनाए गए हैं यहाँ पे इन कबूतरों के, ठीक है। तो जैसा आप देख सकते हैं ये वाला तो पेयर है हमारे पास, इसके बाद हम कोई दूसरा पेड़ देखते हैं। तो भाई ये भी पेड़ देख सकते हैं आप, मेल बहुत ज़्यादा मुझे पसंद आया भाई इसमें पेड़ में, स्पेशली मेल बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट। अगर आप इसको पकड़ेंगे तो ऐसा दिखेगा आप हाथ में टिश्यू पेपर पकड़ा हुआ है। इसके परों की भाई क्वालिटी आउट क्लास है और ये बहुत ही ज़्यादा टॉप क्वालिटी का भाई ये Kabootar है। ये पेड़ स्पेशली इनके बच्चे तो भाई डेफिनेटली एक इनके सेट उड़ रहे हैं। साढ़े चार बजे या पाँच बजे की टाइमिंग ये दे रहे हैं भाई, सुबह उठे हुए Kabootar छः बजे से। तो इंशाल्लाह अगर आप ये Kabootar लेते हैं तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा तो होगा ही होगा, ठीक है। तो वो हिसाब में ये Kabootar आए हुए हैं यहाँ पे। तो ये फ़ीमेल है और लेफ़्ट साइड वाला ये मेल है, जैसा आप देख सकते हैं आपके सामने। बहुत अच्छे Kabootar है भाई, तो डेफिनेटली आप प्रेफर कर सकते हैं इनको लेना, ठीक है। तो ये शायद हमारा सिक्स्थ पेयर हो गया। अभी हमारे पास काफ़ी और काफ़ी सारे पेयर्स है, शायद हमारे पास अभी और आठ पेयर है जो बताएंगे हम वीडियो में, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए। तो भाई ये जैसा देख सकते हैं ये एक और पेयर है यहाँ पे, फीमेल तो भाई बहुत ही ज़्यादा आउट क्लास, आप इसकी आंख देख सकते हैं भाई।
ये देखिए भाई ज़र्रात जिस तरीके के आए हुए हैं और ये बड़ी ब्रीडर फीमेल है भाई, काफ़ी इसके बच्चे लिए गए हैं और काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट इनका बना है भाई, ठीक है। तो बहुत अच्छी ये फीमेल है और मेल तो भाई उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं है, वो तो एक अलग नेक्स्ट कोई ज-, कोई लीग, दूसरी लीग से कबूतर बिलोंग करता है। बहुत बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त भाई, आप जैसे देख सकते हैं इसकी स्टैंडिंग और बाकी सारी चीज़ें बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी में भाई ये पेयर आया हुआ है। तो जो भी भाई लेना चाहते हैं डेफिनेटली इस पेयर को, तो अगर कोई ब्रीडर लेना चाहते हैं आगे कहीं Tournament में उड़ाने या किसी चीज़ में, तो आप डेफिनेटली इस पेयर को तो कंसिडर कर ही सकते हैं भाई। बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में भाई ये पेयर आया हुआ है। आप देखिए ज़र्रात किस तरीके के आए हुए हैं, आँख की हरकत देखिए आप कबूतर की, जिस तरीके से आँख बाहर निकलती हुई है बल्ब जैसी, बहुत अच्छी क्वालिटी में भाई। और ये कबूतर भाई काफ़ी ज़्यादा जल्दी गायब भी हो जाते हैं आसमान में, निकलते ही कुछ पाँच मिनट में दस मिनट में ये कबूतर आसमान में सीधे सीधे धंस जाते हैं भाई। ये टहलते टहलते जाने वाले कबूतरों में से नहीं है, ये सीधे आसमान बंद होते हैं भाई ये कबूतर। तो जो भाई इस तरीके का शौक़ रखते हैं कि सीधा कबूतर को आसमान बंद करवाना है, तो आप देख सकते हैं मेल की आँख की हरकत भाई और ज़र्रात भी देखिए। तो भाई ये एक और पेयर है यहाँ पे, ये शायद हमारा सेवेंथ वाला पेयर है यहाँ पे या एट्थ वाला। तो ये देखिए भाई फीमेल बहुत ही अच्छी क्वालिटी में, एकदम इसका जिस्म आप देख सकते हैं किस तरीके से पतला सा, और जो इसका स्ट्रक्चर है वो भी देख सकते हैं। मेल का भी देखेंगे भाई आप, गोल्डन में बना हुआ है, बहुत बहुत अच्छी क्वालिटी में। तो ये भी भाई Kabootar है। तो भाई का नंबर ऊपर है टाइटल में, आप डायरेक्टली कॉल या व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं। और Delivery के तो मैंने ऑप्शंस बता दिए आपको, ट्रेन से, बस से या फिर फ़्लाइट से Delivery हो जाएगी। तो जो भाई लेना चाहते हैं और काफ़ी दूर रहते हैं उनको फ़्लाइट के थ्रू कोशिश करवा दी जाएगी, लेकिन भाई प्राइसिंग जो है फ़्लाइट की वो काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर आप उतना स्पेंड करना चाहते हैं कबूतरों के ऊपर, प्योरिटी वाली नस्ल के ऊपर, तो आप डेफिनेटली एक बार के लिए इन्वेस्ट कर सकते हैं। और फिर उसके बाद इनसे जो आप नस्ल बनाएंगे, फिर आपको कोई दूसरी कबूतर को ख़रीदने की मार्केट से ज़रूरत नहीं पड़ेगी भाई, ठीक है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी में ये कबूतर आए हुए हैं। तो भाई ये जैसा देख सकते हैं आप, ये एक पेयर है यहाँ पे सेमी एडल्ट। तो बहुत इनका कलर आप देखेंगे काफ़ी खूबसूरत कलर भाई, और ये जैसे जैसे एज में अपने बढ़ते हैं तो ये और बहुत ज़्यादा खूबसूरत होते जाएंगे। तो आप जैसे देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी में, और इनकी बॉडी स्ट्रक्चर को आप देखिए ज़्यादातर तो आपको क्लियरली डिफरेंस समझ आएगा कि भाई ये उड़ान के लिए बनाए गए कबूतर हैं तो इनसे अगर आप ब्रीड लेते हैं तो डेफ़िनेटली आप इनके बच्चे जो हैं वो काफ़ी फ़ायदेमंद रहेंगे आप उड़ान में अगर आप इनको ले जाएंगे तो, या इनको पर्सनली अगर आप Purchase करके उड़ाना भी चाहते हैं तो अगर आप वो रिस्क लेना चाहते हैं तो डेफ़िनेटली आप ले सकते हैं, क्योंकि ये डेफ़िनेटली परफॉर्मर Kabootar हैं और ये उड़ेंगे ही उड़ेंगे, ऐसा नहीं है कि ये नहीं उड़ेंगे। और जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, उड़ान की भाई गारंटी है, अगर Kabootar नहीं उड़ता आप Kabootar दे के अपने पैसे वापस ले सकते हैं भाई, ठीक है। कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, आप जहाँ से भी है आप अपने पैसे वापस ले सकते हैं और Kabootar वापस कर देंगे तो आपको सेम अमाउंट दे दिया जाएगा। तो भाई ये भी जैसा देख सकते हैं आप यहाँ पे बहुत ही अच्छी क्वालिटी है भाई ये। तो जिन लोगों को IMPORTED कबूतरों के बारे में पता है वो लोग समझ सकेंगे कि ये कौन से Kabootar हैं और किस तरीके से ये बने हुए हैं और इनका स्ट्रक्चर और बाकी सारी चीज़ें क्या है। मैं थोड़ा सा कोशिश कर रहा हूँ फोकस करने की तो आपको समझ आए थोड़ा सा आँख के बारे में और स्ट्रक्चर के बारे में भी, क्योंकि ये देखने में लोकल Kabootar दिखेंगे, जिन लोगों को समझ नहीं है उनको बिल्कुल नहीं समझ में आएगा कि ये कौन से Kabootar है। जिनको आइडिया है उनको क्लियरली एक झलक से समझ आ जाएगा भाई कि ये कौन से Kabootar है। नस्ल ना बताने का मेन रीज़न ये है क्योंकि आप लोग फिर बाद में इख्तिलाफ़ करेंगे कि भाई ये ऐसे नहीं होता वैसे नहीं होता। तो सेलर का नंबर है, आप डायरेक्टली कॉल करके सारी डिटेल ले सकते हैं भाई, कौन सी नस्ल है, कौन सी ब्लड लाइन में से है, कहाँ से आई है, किधर से है, और बाकी सारी जो भी डिटेल आप लेना चाहते हैं आप डेफिनेटली ले सकते हैं भाई, ठीक है। तो ये पट्ठे हैं, सेमी एडल्ट हैं, ये भी चार कली के पाँच कली के हो चुके हैं। तो भाई ये भी एक पेयर है यहाँ पे, बहुत ही शानदार भाई पेयर ये, जैसा आप देख रहे हैं आपके सामने। तो अगर कोई लेना चाहते हो सेमी एडल्ट में तो भाई ये पेयर आप डेफिनेटली पिक कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे इस पेयर के साथ आप, ठीक है। तो इसको जिस तरीके से इसका क्रॉस बिठाया गया है, जो बताने की कोशिश है यहाँ पे आप देख सकते हैं, शोल्डर ब्लेड्स बाहर की तरफ दोनों के निकले हुए हैं, सीना अंदर की तरफ है, बॉडी पूरी स्ट्रेट एकदम, और गर्दन भी आप देख सकते हैं काफ़ी लंबी, ठीक है। और ये उड़ान वाले Kabootar है और बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट, अच्छी क्वालिटी के, आँख में ज़र्रात और सारे रिंग पुख्ता, ठीक है। जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पे गहरे रिंग्स इनके बनेंगे और जैसे जैसे ये एज में जाते हैं, अभी तो ये सेमी अडल्ट है और जैसे ही एक दो तीन महीने में इंशाल्लाह ये पूरे कम्प्लीटली आपको ब्रीड के लायक हो जाएंगे। और जैसे एवरी ईयर ये कलर चेंज करेंगे तीन साढ़े तीन साल के लिए, तो इंशाल्लाह जब ये कम्प्लीटली रेडी हो जाएंगे बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होंगे भाई। भाई ये एक और पेयर है यहाँ पे, उसी ब्लड लाइंस में से है जिससे पहले हमने देखे थे उसी में से। तो जैसा आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है ये Kabootar भाई। तो मैं रिपीट कर रहा हूँ कि अगर भाइयों को शौक़ करना है और वन टाइम इन्वेस्टमेंट जैसे कुछ आपको करना है और एक ही नस्ल जो उड़ती है, घर वापसी है, फिर आपको सारी चीज़ों में आपको हेल्प करेगी, तो वैसी ये भाई नस्ल है। तो अगर आपको डेफ़िनेटली आगे बढ़ना है इस नस्ल के साथ लेकर, तो आप इनको लेके इनको बड़ा करके, या आप अगर आप बड़े पेयर्स लेते हैं तो इनसे ही ब्रीड लेके भाई अपने घर में सारी लाइन बना सकते हैं।
आपको फिर मार्केट से बाहर जाके कोई Kabootar ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये भी है यहाँ पे। इसके बाद शायद हम और तीन पेड़ देखेंगे, तो इंशाल्लाह वो तीन पेड़ के साथ हम वीडियो को एंड करेंगे लास्ट में। तो लास्ट में एक स्पेशल पेयर है भाई, तो वो स्पेशल पेयर के लिए ज़रूर वेट करिए, क्योंकि लास्ट में उस पेयर को रखा गया है ताकि आप लोगों को थोड़ा वीडियो के एंड तक भी थोड़ी सी कुछ ना कुछ स्पेशलिटी दिखाई जाए, ठीक है। तो Indian पेयर है, इम्पोर्टेड नहीं है, लेकिन आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा। तो भाई ये जैसे देख सकते हैं आप पट्ठे, भाई ये पट्ठे तो बहुत आउट क्लास पट्ठे हैं भाई दोनों भी। तो ये पेयर है मेल फीमेल का, इनके माँ बाप का काफ़ी ज़्यादा टाइम रिकॉर्ड किया है गया है भाई, ठीक है। HYDERABAD में नहीं, दूसरे स्टेट में, तो जहाँ पे उड़ते थे इनके माँ बाप, तो वहाँ से इनके ये पट्ठे वही ब्लड लाइन से आए हुए हैं। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के ये पट्ठे हैं भाई, और कोई भी तरीके से बॉर्डर से या कहीं से मंगाए हुए नहीं हैं, तो किसी शौकीन के घर से ही आए हुए हैं इनके माँ बाप भी। तो वो हिसाब में आप देख सकते हैं बहुत अच्छी क्वालिटी में है और डेफिनेटली इंपोर्ट क्वालिटी ही है। जोड़े बाहर से ही लेकर आए हुए हैं, ऐसा नहीं है कि कहीं से पकड़ के इनका बनाया हुआ नहीं, वैसा नहीं है सिस्टम। सारे Kabootar जो भी आप यहाँ पे देख रहे हैं इनके ओरिजिनल माँ बाप सारे इंपोर्ट किए गए हैं। तो उसके बाद से इनकी जो भी ब्लड लाइन आती है तो कुछ पट्ठे घर पे रख दिए जाते हैं और कुछ पट्ठे बाहर Sale के लिए दे दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये पट्ठे हैं, तो ये पट्ठे जो भी लेगा भाई डेफिनेटली काफ़ी फ़ायदे में रहेगा, क्योंकि ये कलर और ये जो नस्ल है ये काफ़ी कम हो गई है आजकल मार्केट में। तो भाई ये लास्ट वाला पेड़ है यहाँ पे सहारनपुरी Kabootar. इसकी स्पेशलिटी ये है भाई कि ये डायरेक्टली सहारनपुर से सोर्स किए हुए Kabootar है, पर्सनली जाकर लेकर आए हुए। इनकी उड़ान चेक करके ये उड़ने वाले सहारनपुरियों में से है। कोई भी तरीके से मुंबई की लॉट या पंजाब से लॉट या दिल्ली से या भोपाल से जो लॉट्स आते हैं सहारनपुरी के, ये उनमें से नहीं है भाई। ये सहारनपुर के Kabootar हैं सहारनपुरी, जिनको उड़ा के टेस्ट करके पर्सनली विज़िट करके लेकर आया गया है। तो जो भी भाई लेने में इंटरेस्टेड हैं इस पेयर को, ये हंड्रेड परसेंट प्योरिटी में है भाई, और इनकी आप गारंटी ले सकते हैं उड़ान की और बाकी सारी चीज़ों की, क्योंकि ये पर्सनली बैठ के इनको उड़ा के चेक करके इनको लाया गया है। तो जो भी भाई लेना चाहते हैं डेफिनेटली इस पेयर को पिक कर ही सकते हैं। तो इतना ही था सिर्फ इस वीडियो के लिए। अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो के साइड में आपको नंबर्स दिखेंगे, उन नंबर्स से आप पता कर सकते हैं कॉल करके कि भाई इस पेयर का क्या प्राइस है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कोई ना कोई तरीके से और आगे भी काफ़ी सारे वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहेंगे, Highflyers में, टुकड़ी के कबूतरों में, रंगीन कबूतरों में इंशाल्लाह। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।